भारत ने अंतरिक्ष के शेत्र में एक और लंबी चलांग लगाई है इस रो ने आज ट्री हरी कोटा स्थित लॉंच पैट से पि-सल्वी C-38 लॉंच किया जिसमें काटो सेट 2S सेटिलाइट के साथ 30 नैनो सेटिलाइट को भी विकल से छुड़ा किया लॉंच की वक्ते इसरो के चेर्मेन एस किरन कुमार भी मौजूद थे इस लॉंच के साथ ही इसरो की ओर से कुल स्पेस्ट्राफ्ट मिश्ट्रों की संख्या नब्बे हो गई है धर्ती पर नजर रखने के लिए लॉंच किये गए 712 किलोग्राम वजनी काटो सेट 2 श्रिंखला के इस उपग्रह के साथ करीब 243 किलोग्राम वजनी 30 अन्य नैनो सेटिलाइट्स को एक साथ प्रक्षेपित किया गया सभी उपग्रहों का कुल वजन करीब 955 किलोग्राम है इन उपग्रहों में भारत के लावा आस्ट्रिया, वेल्जियम, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, ब्रिटेन और अमेरिका समेद 14 देशों के नैनो उपग्रह शामिल है 29 विदेशी जबकी एक नैनो सेटिलाइट भारत का है, आको बता दे की लाउंच किये गए सेटिलाइट से भारतिय सेना को भी फायदा होगा उनकी निगरानी से जुड़ी ताकत बढ़ेगी, एक बार कक्षा में स्थापित हो जाने के बाद इस्ट्रो का मकसद इन सभी सेटिलाइट को चालू कर देना है हाला के इन अंतरिक्षियानों को स्पेस में घूम रहे, मलवों से टकराने से रोकना एजंसी की सरवोच चुपराप मिकता है तो अंतरिक्ष में स्थो ने फिर इतिहास रचा है, 1131 सेटिलाइट्स लाउंच कर एक और काम्याबी हासिल की है और दुनिया को दिखा दिया है कि हम किसी से कम नहीं देखते रहे डीबे लाइव